तो चलिए जनादेश इस विशेष समाचार बुलेटिन को हम आगे बढ़ाते हैं और आपको बता दें कि देश भर में लोकसभा चुनाव की मतगणना में एनडीए को बढ़त मिलती दिख रही है। जैसे जैसे नतीजे जारी हो रहे हैं और रुझान आ रहे हैं, भाजपा कार्यकर्ताओं में उत्साह बढ़ता जा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लोकसभा क्षेत्र बनारस में कार्यकर्ता हैट्रिक को लेकर आश्वस्त नजर आ रहे हैं। कार्यकर्ता अपनी खुशी का इजहार मिठाई बांटकर कर रहे हैं। तो ये तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि वाराणसी से जब ये खबर आई कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी आगे चल रहे हैं तो वहाँ के कार्यकर्ताओं में जबरदस्त उत्साह देखने को मिल रहा है, अपनी खुशी का इजहार कर रहे हैं। लोकसभा चुनाव की मतगणना के अब तक के रुझानों के अनुसार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंह, अमित शाह, पीयूष गोयल, ज्योतिरादित्य सिंधिया, लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला, कांग्रेस नेता राहुल गांधी और किशन लाल, समाजवादी पार्टी प्रमुख अखिलेश यादव, डिंपल यादव बढ़त बनाए हुए हैं। केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी, संजीव बलियान, अजय कुमार टेनी, पूर्व केंद्रीय मंत्री मेनका गांधी, कांग्रेस नेता शशि थरूर, जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस के उमर अब्दुल्ला, पीडीपी प्रमुख महबूबा मुफ्ती, कांग्रेस नेता कमलनाथ के पुत्र नकुलनाथ और दिग्विजय सिंह पीछे चल रहे हैं। आगे बढ़ते हैं और आपको बता दें कि महाराष्ट्र के सभी 48 सीटों के रुझान मिल गए हैं। एनडीए 20 और आईएनडीआईए 27 और अन्य एक सीट पर आगे हैं। महाराष्ट्र की परभणी सीट से राष्ट्रीय समाज पक्ष के प्रमुख महादेव जानकर चुनाव हारते दिख रहे हैं। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के प्रमुख अजित पवार ने बारामती में अपने समीकरण करने के लिए जानकर को अपने कोटे से परभणी की सीट दी थी। इस सीट पर शिवसेना यूबीटी के संजय जाधव बढ़त बनाए हुए हैं। एमवीए को 27 सीट पर बढ़त है, एक सीट पर निर्दलीय प्रत्याशी आगे है। महाराष्ट्र की 48 लोकसभा सीटों की मतगणना में थोड़े आंकड़े बदले हैं। महायुति अब 20 सीटों पर आगे है, इसमें बीजेपी 14 सीटों पर आगे चल रही है। महाराष्ट्र के बड़े प्रत्याशी में शामिल केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल मुंबई नॉर्थ की सीट से आगे चल रहे हैं। इसके अलावा केंद्रीय मंत्री नारायण राणे भी रत्नागिरी सीट से आगे हैं। मुंबई दक्षिण सीट पर शिवसेना यूबीटी के अरविंद सावंत बढ़त बनाए हुए हैं, तो वहीं दूसरी मुंबई नॉर्थ सेंट्रल सीट से उज्जवल निकम जीत की ओर आगे बढ़ते दिखाई पड़ रहे हैं। कल्याण की सीट पर सीएम एकनाथ शिंदे के बेटे डॉक्टर श्रीकांत शिंदे बड़े अंतर से आगे चल रहे हैं और आप अपनी स्क्रीन पर आप रीसेंट अपडेट महाराष्ट्र का देख सकते हैं।
भाजपा की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर 11 सीटों पर भाजपा का रुझान दिख रहा है। भाजपा ने दावा किया था कि यहाँ से भाजपा इस बार बेहतर प्रदर्शन करेगी, लेकिन फिलहाल रुझानों को देखकर ऐसा यहाँ पर लग नहीं रहा है। असली शिवसेना और नकली शिवसेना की बातें भी बहुत जोर शोर से यहाँ पर चली, लेकिन रुझान के हिसाब से अगर देखते हैं तो फिलहाल बहुत बड़ा अंतर यहाँ पर नजर नहीं आ रहा है। अपनी चर्चा में हम शामिल करना चाहेंगे, सबसे पहले महाराष्ट्र से बात करते हैं और अनिल द्विवेदी जी, मैं आपके पास आना चाहूंगी।
हम्म। जी।
मैं आपसे जानना चाहती हूं कि महाराष्ट्र की राजनीति को फिलहाल आप किस नजरिए से देख रहे हैं, अभी जो हमने स्क्रीन में करंट अपडेट लोगों को दिखाया उसके अनुसार।
देखिए अमृता, आज देर रात तक देश को एक नई सरकार मिलने जा रही है और मैं जिस तरह से आंकड़े देख रहा हूँ, एनडीए अभी कम से कम 75 सीट आगे है इंडिया गठबंधन से, और जहां तक मैंने जो आंकड़े देखे हैं उसके मुताबिक 100 से ज़्यादा सीटें ऐसी हैं जहां पर 5000 वोटों का अंतर है, जिसे पाट करके बीजेपी आगे आ सकती है। तो मुझे लग रहा है कि 300 तक भी बीजेपी जा सकती है। कांग्रेस के लिए भी शुभकामनाएं, इंडिया गठबंधन भी अच्छा कर रहा है, उसने 224 सीटें तो रुझान में आगे में है ही और, और भी सीटों पर आगे बढ़ सकता है। जहां तक महाराष्ट्र की बात आपने कही है, महाराष्ट्र में मुश्किल ये थी कि इस बार 3-4 धड़े हो गए थे और बीजेपी को थोड़ा सा सीटों का नुकसान जरूर है, लेकिन जो शिवसेना की, जो शिंदे की शिवसेना है, शिवसेना और बीजेपी का जो गठबंधन था वो फिर साथ में जो एनसीपी को भी मात्र एक सीटें ही वहां पे मिल रही हैं, तो उद्धव ठाकरे को जो नुकसान लग रहा था देश को कि होगा, वो नुकसान उनको दिखाई नहीं, अ, होता नहीं दिख रहा है। लेकिन बीजेपी के साथ भी, बीजेपी और शिवसेना का जो दूसरा धड़ा है।
जी, आपको एक यहाँ पर रोकना।